न्यूज रूम से सहयोगी राजीव रंजन इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। राजीव, Bihar को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला, लेकिन केंद्रीय बजट में विशेष पैकेज का ऐलान जरूर किया गया है। सवाल ये कि क्या इस विशेष पैकेज से संतुष्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि विपक्ष लगातार सवाल खड़े कर रहा है।
जी देखिए, विपक्ष तो अभी भी सवाल खड़े कर रहा है कि Bihar को झुंझुना दिया गया है, लेकिन एक बात जान लीजिए कि जिस तरह से Bihar को विशेष राज्य दर्जा को लेकर के जिस तरह से केंद्र सरकार पे दबाव था और जदयू सहयोगी होते हुए जिस तरह से दबाव बनाए हुए था, उस स्थिति में विशेष पैक, विशेष राज्य का दर्जा तो नहीं मिला। ये विशेष पैकेज से अलग है। ये उनसठ हजार करोड़ रुपए मिलना बहुत बड़ी बात है। इसलिए बड़ी बात है कि एनडीए में भाजपा के दो सहयोगी हैं, एक आंध्र प्रदेश के तेलुगु देशम पार्टी जो है चंद्रबाबू नायडू, उनके 16 सांसद हैं। उसकी अपेक्षा Bihar के जदयू यानी नीतीश कुमार के मात्र 12 सांसद हैं, लेकिन आंध्र प्रदेश से चार गुना राशि Bihar को मिली है इस बजट में। तो ये आप सोच लीजिए कि टीडीपी 16 सांसदों की पार्टी और आंध्र प्रदेश में वो सरकार चला रही है, उसके मुखिया चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश के सीएम है, फिर भी उनको उनसठ हजार करोड़ Bihar की अपेक्षा काफी चार गुना कम राशि मिली है। यही मात्र 12 सांसदों वाली जदयू जो सहयोगी पार्टी है एनडीए की केंद्र में भाजपा की, उसको चार गुने, जिसके नीतीश कुमार सीएम है, उनको चार गुना राशि मिल रही है। तो ये सबसे बड़ी बात है। विपक्ष का तर्क है कि आप, आपने Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने के लिए हम लोग का साथ छोड़ा, महागठबंधन का साथ छोड़ा और भाजपा के साथ गए, तो फिर आपने विशेष राज्य का दर्जा तो दिलवाया नहीं, विशेष पैकेज मिल रहा है, अलग से बजट में राशि मिल रही है, लेकिन ये तो झुंझुना हुआ, विशेष राज्य का दर्जा नहीं हुआ। तो विपक्ष के इस सवाल पर पक्ष का जवाब आया है कि आप 2012 में सत्ता में थे, यूपीए की सरकार थी, मनमोहन सिंह, चिदम्बरम वित्त मंत्री थे और लालू जी थे उस समय, तो उन्होंने जो प्रावधान हटाए थे विशेष राज्य के दर्जा का, और जो संसद में आया था प्रावधान, उसको हटाया गया था, जिसके चलते Bihar को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला। तो आपने तो वो प्रावधान हटा करके Bihar को एक तरह से वंचित कर दिया विशेष राज्य के दर्जा से। हमारे यहाँ पहाड़ी क्षेत्र ज्यादा है नहीं और वो झारखंड अलग होने के बाद हम लोग के पास कुछ ऐसा है नहीं, तो आपने तो 2012 में ही वो प्रावधान हटा दिया था, तो अब क्यों सिर पीट रहे हैं कि विशेष का राज्य का दर्जा?
जी।
हम लोगों की मांग थी कि विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, लेकिन चूंकि नीति आयोग में ये प्रावधान जब आप लोगों ने हटा दिया था 2012 में ही, तो फिर से उसे लागू करवाने में बहुत परेशानी होगी। उस समय हम लोग प्रयासरत हैं कि विशेष राज्य के दर्जा के लिए जो नीति आयोग का नियम कानून है उसमें कुछ बदलाव हो, लेकिन उसके लिए तो समय लगेगा। लेकिन उससे पहले भी बजट में उनसठ हजार करोड़ लगभग Bihar को मिलना ये बड़ी बात है। जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया राजीव आपका तमाम जानकारी के लिए।